हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel CLYDKNITS। हमारी पिछले वीडियोस में हमने ए से लेकर एक्स तक सारे अल्फ़ाबेट लिखना सीखे हैं। आज की वीडियो में हम वाई और जेड लिखना सीखेंगे और उसके बाद आपको सारे अल्फ़ाबेट लिखने आ जाएंगे कि किस तरह से हम नाम लिख सकते हैं, क्योंकि सारे अल्फ़ाबेट आपको लिखना आ जाएंगे और होंगे मेरी वीडियोस में, तो आपको जो भी नाम लिखा है लिखना है वो आप आराम से लिख सकते हैं। जितनी भी मुझे रिक्वेस्ट आई थी ये वीडियो उन सब के लिए मैंने बनाई है, वीडियोस जो अल्फ़ाबेट्स की हैं उन सब के लिए मैंने बनाई है, जिस जिसने मुझे रिक्वेस्ट की थी और जो और भी बनाना चाहें तो। सबसे पहले अगर आप बिगनर हैं तो Duplicate stitch की वीडियो दी गई होगी कि Duplicate stitch कैसे बुनते हैं या Duplicate stitch से लाइन ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ कैसे बनाते हैं, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि वो बहुत ही डिटेल्ड है। और जितने भी पिछले अल्फ़ाबेट्स हैं उन सारे अल्फ़ाबेट्स की वीडियो जो है वो डिस्क्रिप्शन में होगी, वो भी ज़रूर देखिएगा क्योंकि पिछली वीडियोस में कोई ना कोई ऐसी नॉलेज है, ऐसी टिप है जो कि इसमें नहीं होगी, क्योंकि डेफिनेटली वो शुरू में नहीं की थी और डिटेल में मैंने उसमें समझाया था और ज़्यादा लेंदी ना हो जाए ये वीडियो उसकी वजह से मैं वही डिटेल वाली बातें सब आपको नहीं बता सकती, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और नाम कैसे लिखते हैं लेटर्स के साथ, अल्फ़ाबेट्स के साथ, वो भी वीडियो डिस्क्रिप्शन में होगी क्योंकि मैंने दो तीन नाम लिखना सिखाए भी हुए हैं। तो सबसे पहले हम वाई लिखेंगे। मैंने आपको पहले भी कहा है कि आप एक ही साइज़ का अगर नाम लिख रहे हैं तो आप साइज़ मतलब लंबा और चौड़ा आप अपनी मर्जी से अल्फ़ाबेट लिखेंगे कि कितना बड़ा अल्फ़ाबेट आपने लिखना है और कितना चौड़ा लिखना है, ठीक है। मैं जिस हिसाब से आपको अभी तक सिखा रही हूँ, जिस साइज़ के हिसाब से, उसी हिसाब से हमने एक दो तीन चार, चार Duplicate stitch पहले बनाने हैं, उसके बाद एक दो तीन, एक दो तीन, तीन इस तरफ और तीन इस तरफ वाई के लिए, ठीक है। और दूसरी बात, जो बिगनर्स हैं, जो वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आपको सारी वीडियोस रिसीव हो जाया करें। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, पहले फोर Duplicate stitch की लाइन यहाँ पे बना लेंगे। Duplicate stitch मतलब स्टिच मतलब फंदा, डुप्लीकेट इसलिए क्योंकि ये फंदे ही हैं और हम फंदे के ऊपर फंदा बना रहे हैं, तो इसलिए Duplicate stitch. तो Duplicate stitch की वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको पता चले डिटेल में मैंने जो जो चीज़ें सिखाई हुई हैं वो मस्ट है। अभी हम चार Duplicate stitch की इधर लाइन बना लेते हैं।
यहाँ पे देखिए हमने चार डुप्लीकेट स्टिच की लाइन बनाई है, एक, दो, तीन, चार। चार डुप्लीकेट स्टिच की लाइन यहाँ पे बना ली है हमने। अब एक और दो, हमने क्या करना है, ये बराबर वाली लाइन पे एक फंदा ऊपर, मतलब इस फंदे के बराबर नहीं, एक फंदा ऊपर और बराबर वाली लाइन पे एक Duplicate stitch बनाना है। ठीक है, अब इस वाली लाइन पे नहीं, इस वाली लाइन पे, इस वाली लाइन पे इसके बराबर नहीं, एक फंदा ऊपर हमने Duplicate stitch बनाना है। फिर इस Duplicate stitch के ऊपर भी एक Duplicate stitch बनाना है। Duplicate stitch की वीडियो मैं इसलिए आपको बोल रही हूँ कि पहले देखिएगा, क्योंकि Duplicate stitch यूज़ करके ही हम सारे नाम, नंबर और शेप जो भी है बनाते हैं, तो वो मस्ट है। अब जैसे हमने एक, दो, तीन इधर बनाए हैं Duplicate stitch से, लाइन इस तरफ भी उसी तरह ही बनाएंगे, बराबर वाली लाइन पे एक फंदा ऊपर। अब यहाँ पे देखें हमने वाई बना लिया है, चार फंदे इस तरफ, तीन इस तरफ और तीन इस तरफ। बिल्कुल इसी तरह आपने लिखना है। और अगर आप लेटर बड़ा लिखना चाह रहे हैं तो आपने ये लाइन भी बड़ी करनी है और इन लाइनों को भी बड़ा करना है। ये मैंने पिछली वीडियोस में समझाया हुआ है कि अगर आप लेटर बड़ा लिखना चाह रहे हैं तो कैसे लिखेंगे। दूसरा, गैप आप जितना भी देना चाहें लेटर्स के बीच में, वो आपकी मर्जी है। अभी हम क्या करेंगे, जेड लिखेंगे। जेड के लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे, उसके बाद बिल्कुल इस फंदे के नीचे उसी लाइन पे एक फंदा बुनेंगे, फिर एक, दो, तीन बीच में और फिर यहाँ पे चार, और उसके बराबर उसी लाइन पे फिर यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच यहाँ पे, पाँच यहाँ पे और बीच में एक, दो, तीन, चार, पाँच। ठीक है, फाइव फाइव फाइव। अगर आपने बड़ा लेटर लिखना है तो डेफिनेटली आपने यहाँ पे भी ज़्यादा फंदों की लाइन बनानी होगी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। ठीक है, लेंथ और विड्थ आप पे डिपेंड करती है। तो इसके बराबर में बिल्कुल लिख बनाएंगे, बनाना शुरू करेंगे।
हम सबसे पहले फाइव डुप्लीकेट स्टिच की लाइन बना लेते हैं। पाँच फंदों की डुप्लीकेट स्टिचेस की यहाँ पे लाइन बनाएँगे। यहाँ पे देखें हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच डुप्लीकेट स्टिच की लाइन बना ली है यहाँ पे। अब बिल्कुल इस फंदे के नीचे यहाँ पे एक फंदा बनाएँगे डुप्लीकेट स्टिच इसी लाइन पे। अब इस वाली लाइन पे नहीं, इस वाली लाइन पे बट एक फंदा नीचे, मतलब इस फंदे के बराबर नहीं, एक फंदा नीचे हमने यहाँ पे दूसरा डुप्लीकेट स्टिच बनाना है। इसी तरह हम नीचे की तरफ आते जाएँगे और एक एक डुप्लीकेट स्टिच एक एक लाइन पे बनाते जाएँगे। फिर यहाँ पे जब तक हम इसके नीचे तक नहीं पहुँच जाते। पे देखें हमने यूँ सीढ़ी की तरह हम नीचे की तरफ आए हैं और यहाँ तक हमने बना लिए हैं डुप्लीकेट स्टिच। इसके नीचे तक क्यों? क्योंकि शेप देना है जेड को। अब दूसरी बात ये कि अगर आपने बड़ा लेटर लिखना है तो आप पाँच से ज़्यादा डेफिनेटली अगर बड़ी जो है वो लाइन बना रहे हैं तो आपने तब तक इस तरफ आना है सीढ़ी की तरह नीचे नीचे नीचे, जब तक आप पहले फंदे के नीचे तक सीधा लाइन तक ना पहुँच जाए। इससे ये ये इजी वे है कि अगर आप बड़ा लेटर लिख रहे हैं तो आपने किस तरह लिखना है, जितनी बड़ी लाइन होगी और फिर इस तरफ आप आएंगे पहले फंदे के बिल्कुल नीचे। अब जैसे यहाँ पे हमने बुना है इस लाइन की तरह हम यहाँ से एक लाइन बनाएंगे पांच फंदों वाली, बिल्कुल इसी लाइन पे इसी फंदे के नीचे एक फंदा बनाएंगे और बिल्कुल इसकी बराबर में चार और डुप्लीकेट स्टिच बना लेंगे इस वाली लाइन की तरह, इस तरफ।
देखिए हमारा वाई और जेड कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे अब हमारे सारे अल्फ़ाबेट्स जो है वो कंप्लीट हो गए हैं ए से लेकर जेड तक। अब आप कोई भी नाम, जो भी नाम आप लिखना चाह रहे हैं वो आप आराम से लिख सकते हैं। कोई चीज़ ना समझ में आई हो तो आप पूछ सकते हैं। लेटर को बड़ा, छोटा और चौड़ा आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। वो मैंने पिछली वीडियोस में आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई हैं। अब इसके बाद अल्फ़ाबेट्स कंप्लीट हो गए हैं। अब हम आहिस्ता आहिस्ता करके सारे जो है यहाँ पे नंबर्स लिखना सीखेंगे, एक से लेकर वन से लेकर ज़ीरो तक, यहाँ तक कि किस तरह से हम सारे लेटर्स नंबर्स लिख सकते हैं। लेटर्स हमने लिखना सीख लिए हैं। अब आप नाम आराम से लिख सकते हैं और मुझे बताइएगा कि आप जब भी कोई नाम लिखिएगा तो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि मुझे फिर खुशी होती है कि मैं आप आप लोगों की हेल्प कर सकी। And thank you so much for watching my video. Video को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।